So hello everyone, आज हम लेने वाले एफ आई का foundation course 1 का unit 2 concept of disparity 1 का lecture नंबर 23, जिसके अंदर आज हम लोग देखने वाले हैं Auditorily handicapped. अब बेसिकली इसका मतलब क्या होता है, अब देखो Auditorily handicapped का मतलब क्या होता है। तो देखो इसका मतलब होता है बेसिकली कि वो पर्सन जिसे ढंग से सुनाई नहीं देता, जो कुछ सुन नहीं पाता है कि सामने क्या बोल रहा है, कोई कुछ बोल रहा है तो उसे सुनाई नहीं देता, तो उसे हम बोलते हैं बहरा, जिसे हम बोल देते हैं, तो उसी को हम Auditorily handicapped पर्सन बोलते हैं, जो ऑडियो को सुन नहीं सकता किसी भी तरीके की। अब क्यों नहीं सुन सकता, तो देखो इसके पीछे का साइंस है और बेसिकली लॉजिक है जिसके वजह से सुन नहीं सकता। तो देखो क्या होता है आखिर, तो देखो यहाँ पर पॉइंट्स में सबसे पहले क्या लिखा है उसको समझ लेते हैं, उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि जो बहरा आदमी रहता है वो आखिर सुन क्यों नहीं पाता है। देखो पॉइंट्स में क्या लिखा हुआ है कि देखो कोई भी Auditorily handicapped जो पर्सन होता है बेसिकली वो नॉर्मली एक डेफ होता है और डम भी होता है उसके साथ में। मतलब क्या कि देखो अगर मान लो कोई आदमी बहरा है, उसे सुनाई नहीं देता, तो वो कुछ बोल भी नहीं पाता। आप ही सोचो अगर आपको बचपन से कोई ए बी सी डी पढ़ाया नहीं, आपको कुछ, कुछ भी सुनाई नहीं देता, आपको सामने कोई कुछ बोलता है तो आपको पता ही नहीं चलता वो बोल क्या रहा है, कि खाली मुंह हिला रहा है, जिसकी वजह से आप भी कुछ बोल नहीं पाओगे। आप अगर जब तक मान लो आप जैपनीज़ सीखे नहीं हो तो आप जैपनीज़ किस तरह से बोल पाओगे। तो वैसे ही अगर आपके सामने कोई कुछ बोलेगा नहीं तो आप भी कुछ बोल नहीं पाओगे। तो इसके वजह से जो बहरे लोग होते हैं, जिनको वो लगता है कि सामने कुछ आवाज़ आ रही है लेकिन हमको सुनाई नहीं दे रहा है, जिसकी वजह से वो भी कुछ बोल नहीं पाते, उनको कुछ बोलना ही नहीं आता। बट अभी के टाइम पे देखो तो काफ़ी सारे मतलब ऐसे स्कूल्स खुले हैं हैंडीकैपेड लोगों के लिए, जो बहरे लोगों को भी सिखा देते हैं किस तरह से आप बोल सकते हो। बट काफ़ी कॉस्टली रहते हैं, महंगे रहते हैं, जिसकी वजह से कोई भी गरीब आदमी जो रहता है वो पढ़ा नहीं पाता है। और ज़्यादातर अपाहिज लोग जो होते हैं वो गरीब के ही मतलब घर पर पैदा होते हैं, जिसकी वजह से ये जो Auditorily handicapped पर्सनस होते हैं ये बहरे भी होते हैं और उसके साथ में ही एक तरीके से आप बोल सकते हो गूंगे भी बन जाते हैं। मतलब उन लोग कुछ बोल नहीं पाते, मैं क्या बोलूँ, मतलब उनको समझ ही नहीं आता मैं बोलूँ किस तरह से, ठीक है। तो डम्ब और डेफ दोनों हो जाते हो। अब देखो एक नॉर्मल हियरिंग जो होता है, एक इंसान जो है जितना सुन सकता है वो होता है 0 से 30 डेसिमल तक का आवाज़। मतलब क्या कि अगर मान लो कोई धीरे से श्श बोल रहा है आपके कान के सामने, ठीक है, कि चुप हो जा, तो ये आपको आराम से सुनाई दे देगा, ठीक है। घड़ी की टिक टिक आपको सुनाई दे देगी, कोई सांस ले रहे रहेगा तो ये भी आपको सुनाई दे देगा। मतलब बेसिकली ये जो चीज़ें रहती है जो 0 से 30 डेसिमल तक की आवाज़ें रहती है वह ढंग से सुनाई दे देती है। जैसे हमारी श करने की आवाज़ है वो 30 डेसिमल होती है, ठीक है। घड़ी की टिक टिक होती है तो वो 20 डेसिमल होती है, और ये जो सांस लेने की जो आवाज़ होती है वो 10 डेसिमल तक होती है, ठीक है। अब ऐसी जो आवाज़ें रहती है वो नॉर्मल आदमी जो होता है वो ढंग से सुन पाता है, बट अगर मान लो कोई बहरा आदमी है तो वो इन आवाज़ों को नहीं सुन सकता। अब क्यों नहीं सुन सकता, तो देखो होता क्या है बेसिकली उसके साथ में, अगर देखोगे तो ये जो लोग होते हैं जो उनके कानों में प्रॉब्लम होती है, जो ढंग से सुन नहीं पाते हैं, तो बेसिकली इसमें होता क्या है, देखो मैं आपको समझाता हूँ।
कि मान लो एक आदमी है जो बहरा है, ठीक है, तो उसके कान में देखो होगा क्या कि देखो बेसिकली जो कान होता है उसके अंदर तीन पार्ट्स होते हैं। हमारे जो कान होते हैं उसमें तीन पार्ट्स होते हैं। एक होता है हमारा आउटर ईयर जो हम बाहर से देख सकते हैं, जिसके अंदर आवाज़ जाती है मेन, ठीक है। अब ये जो आउटर ईयर होता है उसके पीछे होता है हमारा ईयर ड्रम, जिसको हम बोलते हैं हमारे कान का पर्दा, और उसके पीछे होता है हमारा मिडल ईयर, ठीक है। तो सबसे पहला होता है हमारा आउटर ईयर, उसके बाद होता है हमारा मिडल ईयर, ठीक है। उसके पीछे होता है हमारा इनर ईयर, ठीक है, जिसके अंदर होता है एक कॉचिला, ठीक है। अब बेसिकली ये तीन पार्ट्स होते हैं, आउटर ईयर, मिडल ईयर और इनर ईयर। अब होता क्या है देखो कि अगर मान लो बाहर से कोई कुछ बोल रहा रहता है, कोई आवाज़ बाहर से अंदर आती है, तो ऐसे टाइम पे क्या होता है, मान लो अगर आप कोई आदमी धीरे से बोल रहा है, मान लो कोई ऐसे बोल रहा है श्श्श, तो ऐसे टाइम पे क्या होता है, हमको आराम से आवाज़ सुनाई दे देती है, क्योंकि देखो उसकी साउंड बस 30 डेसिमल तक ही रहती है, तो इतनी ही साउंड रहती है जिसकी वजह से सीधा हमारे कान के अंदर घुस जाती है और हमारा कान जो होता है उसको समझ लेता है। बेसिकली होता क्या है देखो कि सबसे पहले कान के अंदर वो आवाज़ जाती है। अब आवाज़ जाने की वजह से क्या होता है कि हमारा जो कान रहता है, देखो नॉर्मली देखोगे तो वो जो आवाज़ रहती है वो बहुत ज़्यादा धीरे में आती है। ऐसा नहीं कि जितना आपको सुनाई देता उतना ही कस के बाहर से आवाज़ अंदर आती है। असली में देखोगे तो बहुत ज़्यादा धीरे आवाज़ रहती है वो। अब क्या होता है, हमारे कान के अंदर जैसे ही वो आवाज़ जाती है, बिल्कुल ऐसा रहता है मान लो कि सामने कोई सांस ले रहा है और आपको आवाज़ तक नहीं आएगी, इतनी मतलब कम आवाज़ रहती है, बट आपके कानों की वजह से आपको वो सुनाई देता है कि सामने कौन क्या बोल रहा है, ठीक है। होता क्या है देखो कि अगर मान लो बाहर से कोई आवाज़ आती है तो वो अंदर आवाज़ जाती है, अब कान के आउटर ईयर से वो अंदर जाते जाते हमारे ईयर ड्रम से टकराती है, ठीक है। अब होता है क्या देखो कि अगर जैसे मान लो कि अगर आपने एक सामने एक लकड़ी रखा है, ठीक है, और उसके बाजू में एक और बड़ा लकड़ी रखा है, तो अगर आप एक लकड़ी को धक्का दे दोगे तो वो उससे ज़्यादा दम से दूसरी लकड़ी को भी धक्का दे देगा और फिर वो अपने से आगे वाले को धक्का दे देगा, तो ऐसे ही आगे चलते जाएगा। तो वैसे ही क्या होता है कि अगर बाहर से कोई आवाज़ आती है और वो हमारे मिडल ईयर तक पहुंच जाती है, तो देखो हमारा मिडल ईयर क्या करता है, वो जो साउंड बाहर से अंदर आई है उसको और तेज़ कर देता है वो, और वो भेज जाता है हमारे इनर ईयर के पास में, मतलब एम्पलीफाई कर देता है। बाहर से मान लो एकदम धीरे से आवाज़ आई कि हेलो, तो वो बाहर से, अ, मतलब जैसे ही मिडल ईयर के पास पहुंचता है वो आवाज़, तो वो तेज़ कर देता है उसको हेलो, ठीक है। अब उसके बाद क्या होता है देखो हमारा जो इनर ईयर होता है उस एम्पलीफाई किया हुआ साउंड जो है, मतलब थोड़ा सा साउंड को तेज़ कर देता है ताकि हमको सुनाई दे कि सामने से आवाज़ क्या आ रही है, ठीक है। अब ये जो मिडल ईयर रहता है वो बेसिकली काम क्या करता है कि वो इनर ईयर के पास ये साउंड भेज देता है, ठीक है। अब हमारा जो इनर ईयर रहता है वो उस साउंड को भेजता है कॉचिला के अंदर। अब ये जो पार्ट रहता है ये इस साउंड को और ज़्यादा एम्पलीफाई कर देता है, मतलब और ज़्यादा साउंड को बढ़ा देता है ताकि हमको सुनाई दे बाहर से आवाज़ क्या आई थी। मतलब क्या कि बाहर से मान लो इतनी धीरे से आवाज़ आई हेलो, फिर हमने मिडल ईयर ने और तेज़ कर दिया हेलो, उसके बाद हमारा जो इनर ईयर था उसने और तेज़ कर दिया हेलो।
अब ये जो हेलो आवाज़ थी, अब हमको सुनाई देगा कि मतलब ब्रेन तक ये आवाज़ पहुंच जाएगी कि हाँ भाई बाहर से देख कोई हेलो बोल रहा है, तो हमको समझ आएगा अच्छा ये हेलो बोल रहा है तो हम लोग भी इसको हेलो बोले, ठीक है। तो इस तरह से बेसिकली हमारे कानों के अंदर आवाज़ पहुंचती है। अब होता क्या है देखो एक बहरे आदमी के अंदर कि अगर मान लो ये जो इसके तीन पार्ट्स है कान के, आउटर, मिडल और इनर ईयर, इन तीनों में से कुछ एक में खराबी हो जाती है या फिर किन्हीं पार्ट्स में खराबी हो जाती है, जिसकी वजह से साउंड जो होता है वो एम्पलीफाई नहीं हो पाता है। यानी कि अगर बाहर से मान लो एकदम धीरे से आवाज़ आ रही है हेलो, तो अंदर तक वो एकदम तेज़ हो ही नहीं पाती है। मान लो मिडल ईयर जो है वो कस की आवाज़ को भेज नहीं पाता है, जिसकी वजह से हो सकता है कि आवाज़ जो है वो उतना कस के ना पहुंचने की वजह से दिमाग को समझ ही ना आए कि बाहर से आवाज़ क्या आई। हो सकता है बाहर से हेलो बोल रहा हो लेकिन हमको सुनाई देता हो, समझ ही ना आता हो बाहर से आवाज़ क्या आई। तो ऐसी को हम बेसिकली डेफ पर्सन बोलते हैं, जो सुन नहीं पाता है, कि बेसिकली सुनाई देता है बट बहुत ज़्यादा धीरे देता है, इतना धीरे देता है कि वो सुन ही नहीं पाता है, कि समझ पा ही नहीं पाता है कि बाहर से आवाज़ क्या आया, ठीक है। तो इस तरह से बेसिकली एक डेफ पर्सन सुन नहीं पाता है कि उसके कान के ये जो तीन पार्ट्स है उनमें ही कुछ खराबी हो जाती है, जिसकी वजह से वो आवाज़ जो होती है वो एम्पलीफाई नहीं हो पाती है, तेज़ नहीं हो पाती है, जिसकी वजह से उसका जो दिमाग होता है वो समझ नहीं पाता है कि बाहर से जो भी आवाज़ आई है उसका मतलब क्या है, ठीक है। अब देखो बेसिकली यहाँ पर कुछ टाइप्स बताए गए हैं डेफनेस के, यानी कि तीन प्रकार के डेफनेस होती है, यानी तीन प्रकार के लोग होते हैं, टाइप्स होते हैं एक बहरे आदमी के, ठीक है। सबसे पहला होता है कंडक्शन डेफनेस। अब देखो इसका मतलब क्या होता है, तो देखो हमारा जो कान है उसके अंदर जो तीन पार्ट्स है, आउटर, मिडल और इनर ईयर, इनमें से जो दो पार्ट्स हैं हमारे आउटर और मिडल ईयर, इनमें ही कुछ खराबी हो जाती है, जिसके वजह से हमारे इनर ईयर के पास में आवाज़ जो होता है वो सही से पहुंच नहीं पाता है और हमारा दिमाग समझ नहीं पाता है कि बाहर से आवाज़ क्या आई है। मतलब क्या कि हो सकता है मान लो कि मेरा किसी से दुश्मनी था तो उसने मुझे रॉड से मार दिया, या फिर बहुत कस के चोट लगा दिया, या फिर मैं पैदाइशी वैसा था जिसकी वजह से मेरा जो आउटर ईयर जो था बहुत ज़्यादा अच्छे से डेवलप नहीं हुआ। हो सकता है मान लो मेरा कान जो एकदम चिपटा हुआ हो, टेढ़ा मेढ़ा कान जो है मेरा पैदाइशी हो, जिसके वजह से हो सकता है कि आवाज़ जो है वो ढंग से मेरे कान के अंदर घुस नहीं पाती हो, पहुंचती भी हो तो हमारा जो मिडल ईयर है, मान लो कान के जो पर्दे वो फट गए हो, किसी ने बहुत मारा है कस के कान पे, जिसकी वजह से हो सकता है कान के पर्दे फट जाए, हो सकता है उसके वजह से हमारा जो कान में, क्योंकि कान के पर्दे फट गए, मिडल ईयर डैमेज हो गया है, जिसकी वजह से जो भी बाहर से साउंड आ रही है वो इनर ईयर तक ढंग से पहुंच नहीं पा रही है, बहुत कम पहुंच रही है। तो इसकी वजह से जब भी मिडल ईयर, इनर ईयर के पास वो साउंड पहुंच रही है तो समझ नहीं पा रहा है हमारा दिमाग कि बाहर से क्या आवाज़ आ रही है, सुन नहीं पा रहा है ढंग से कि बाहर से क्या आवाज़ आ रही है, जिसकी वजह से वो आदमी जो हो रहा है वो बहरा हो जा रहा है, कि मतलब उसको समझ ही नहीं आ रहा है बाहर से आवाज़ क्या आ रही है, ठीक है। तो जब भी अगर मान लो हमारा जो आउटर ईयर या फिर मिडल ईयर में कोई डैमेज हो जाता है और उसके वजह से इनर ईयर के पास साउंड ढंग से पहुंच नहीं पाती और आदमी बहरा हो जाता है, तो उसे हम कंडक्शन डेफनेस बोलते हैं, ठीक है।
अब दूसरा जो टाइप होता है वो होता है सेंसरी न्यूट्रल डेफनेस। अब इसका मतलब क्या होता है, तो देखो सेंसरी, सेंसरी न्यूट्रल डेफनेस का मतलब होता है कि देखो हमारा जो इनर ईयर है अगर उसमें कोई ख़राबी हो गई, मान लो कि अगर मान लो हमारा आउटर ईयर एकदम मस्त है, मिडल ईयर भी मस्त है, लेकिन हमारा जो इनर ईयर है यानी जो कोचिला है वो वाला पार्ट कुछ डैमेज हो गया, मान लो चोट लगने की वजह से, नॉर्मली ये नहीं होता, ये पैदाइशी ही रहता है, ठीक है, कि आप पैदा होते टाइम पे मान लो आपकी मम्मी जो है वो कुछ गलत दवाइयाँ खा ली जिसकी वजह से हो सक-, हो सकता है कि ये बेसिकली हो सकता है कि मतलब आपका जो शरीर है वो ढंग से डेवलप नहीं हुआ हो और उसके वजह से आपकी जो कान का जो इनर पार्ट है, इनर ईयर जो है वो ढंग से डेवलप नहीं हुआ हो, ढंग से डेवलप ना होने की वजह से उसके अंदर जो भी आवाज़ आती है वो एम्पलीफाई करता नहीं है या फिर ब्रेन तक पहुंचाता नहीं है, ठीक है। जब मतलब हमारा जो इनर ईयर है उसके ख़राब होने की वजह से मतलब वो ढंग से काम नहीं करता है, अगर उसके वजह से अगर कोई आदमी जो है बहरा हो जाता है तो उसको हम सेंसरी न्यूट्रल डेफनेस बोलते हैं, ठीक है। अब देखो थर्ड जो टाइप होता है डेफनेस का वो होता है मिक्स्ड डेफनेस। मतलब क्या कि कुछ ऐसे भी लोग होते हैं जिसके अंदर हो सकता है ये तीनों के तीनों ही ख़राब हो, मतलब हो सकता है मान लो कि उसका आउटर ईयर भी ख़राब है, मिडल ईयर भी ख़राब है और हमारा इनर ईयर भी ख़राब है, सब के सब ख़राब है, उसके कहानी पूरा पूरा कहानी ख़राब है। तो ऐसे टाइम पर तो पक्का है कि जब एक एक, एक भी पार्ट काम नहीं करा तो पक्का है कि कुछ भी नहीं सुनाई देगा। मतलब क्या कि वो सेंसरी न्यूट्रल डेफनेस भी है, उसके साथ में कंडीशनल डेफनेस भी है, उसको दोनों है, तो उसको हम मिक्स्ड डेफनेस बोलते हैं, ठीक है। जब दोनों ही मतलब उसके पूरे कान के जो पार्ट्स है वो सब के सभी ख़राब है। अब बेसिकली ये जो होता है वो जेनेटिक प्रॉब्लम ही रहती है, ये पैदा होने के बाद जल्दी नहीं होते, ये पैदा के पहले ही होती है। जेनेटिक प्रॉब्लम ज़्यादा रहती है कि मान लो मम्मी ने कुछ दवाइयाँ खा ली या फिर ख़ानदान में कोई प्रॉब्लम थी, जीन्स में कोई प्रॉब्लम थी, जिसकी वजह से हो सकता है कि आपका कान जो है वो डेवलप ही नहीं हुआ है ढंग से, तो हो सकता है ये इसको हम मिक्स्ड डेफनेस बोलते हैं कि मतलब आपका जो कान के जो तीनों पार्ट्स है, मिडल और आउटर और जो इनर ईयर है, ये तीनों के तीनों ही काम नहीं करते हैं, जिसकी वजह से आपके ब्रेन तक आवाज़ ही नहीं पहुंच पाती है और वो समझ ही नहीं पाता है सामने से आवाज़ क्या आ रही है, ठीक है। तो ये तीन टाइप्स होते हैं डेफनेस के, मैं भी आपको तीनों टाइप समझ आ गए होंगे। अब देखो बेसिकली अब देखो ये जो डेफनेस है यानी बहरापन है, इसको हम दो और पार्ट्स में क्लासीफाई कर सकते हैं, समझ सकते हैं, ठीक है। अब बेसिकली जिसको हम कंटेंजियल डेफनेस और एक्वायर्ड डेफनेस बोल सकते हैं। अब देखो इसका मतलब क्या होता है, तो देखो कंटेंजियल डेफनेस का मतलब होता है वो डेफनेस जो पैदाइशी हो। आप ऐसा कह सकते हो ना कि देखो बहरापन जो है वो दो टाइप्स का होता है, एक होता है जो पैदाइशी होता है और एक होता है पैदा होने के बाद होता है। यानी कि आप पैदा हुए और उसी टाइम से आप बहरे हो, पैदाइशी बहरे हो, तो उसको हम बोल सकते हैं कंटेंजियल डेफनेस, यानी कि जीन्स में ही प्रॉब्लम है। कंटेंजेंटियल डेफनेस यानी आपके जीन्स जो है उनके अंदर ही कुछ ऐसा कंटेंट था जिसकी वजह से आप बहरे हो गए। और एक्वायर्ड डेफनेस का मतलब होता है कि मतलब आपने बाद में इस डेफनेस को एक्वायर कर लिया, यानी आप जा रहे थे रास्ते से और आपको चोट लग गई जिसकी वजह से आप बहरे हो गए, एक्सीडेंट हो गया उसकी वजह से, ठीक है। तो दो टाइप्स होते हैं। अब देखो यहाँ पर डिटेल में समझाया गया है कि कंटेंजियल डेफनेस किस तरह से हो सकता है, यानी पैदाइशी बहरे आप किस तरह से बन सकते हो और एक्वायर्ड डेफनेस किस तरह से हो सकता है, ठीक है।
तो देखो यहाँ पर दिया गया है कि कंटेंशियल डेफनेस किस तरह से हो सकता है। तो देखो सबसे पहला पॉइंट में क्या लिखा गया है कि जेनेटिक फैक्टर्स हो सकते हैं, मतलब क्या कि आपके पेरेंट्स के अंदर कुछ ऐसा जीन्स हो, मतलब डीएनए के अंदर कोई खराबी हो, होता है ना म्यूटेशन हो जाता है, जेनेटिक्स में कोई प्रॉब्लम रहती है। तो मतलब खानदान में मान लो कि आपका कोई परदादा या फिर दादा जो थे वो बहरे थे, जिसकी वजह से हो सकता है वो जीन्स जो थे, डीएनए जो थे वो आपके अंदर भी अगर, और उसके वजह से आपका भी जो कान है वो ढंग से डेवलप नहीं हुआ और उसके वजह से आप भी बहरे पैदा हो गए, ठीक है। तो जेनेटिक फैक्टर्स भी हो सकते हैं। और अगर मान लो ये जेनेटिक फैक्टर्स होता है, अगर आप पैदाइशी बहरे होते हैं तो इसका कोई इलाज नहीं रहता है, ठीक है। आप इसको मतलब किसी तरह से ठीक करने के ज़्यादा चांसेस नहीं रहते, बट मशीन्स आते हैं, एड्स आते हैं। अभी के टाइम पे आपने सुना भी होगा, हियरिंग एड्स आते हैं, कान में लगा लिए जाते हैं, जिसकी वजह से अगर आपको सुनाई नहीं देता है तो आप सुन सकते हो, मतलब उसकी वजह से आपको आवाज़ सुनाई देगा सामने वाला क्या बोल रहा है, ठीक है। तो वो ख़रीदा जा सकता है, बहुत महंगे नहीं मिलते, मे बी पाँच हज़ार के आसपास मिल जाते हैं, तो आप खरीद सकते हो, ठीक है। उसके बाद देखो दूसरा जो तरीका, दूसरी जो चीज़ रहती है जिसकी वजह से एक आदमी जो है वो कंटेंशियल डेफनेस हो सकता है, वो होता है infection of germ masses during pregnancy which damage the inner part of the ear of the foetus causing sensory neural deafness. यानी क्या कि हो सकता है मान लो कि एक मान लो औरत है जो प्रेग्नेंट है, ठीक है, उसके पेट में भी बच्चा पड़ रहा है। अब ऐसे टाइम में मान लो उसने कुछ फल खा लिए या फिर उसको किसी तरह इन्फेक्शन हो गया, जैसे रूबेला ही आया था, तो ऐसी जो बीमारियां होती है जो इन्फेक्शन फैलाती है, तो इसकी वजह से क्या होता है कि कभी-कभी क्या होता है ये जो इन्फेक्शन है वो बच्चे को भी हो जाता है। मतलब क्या कि माँ ने मान लो कोई फल खा लिया जिसमें वो कीड़ा था, इन्फेक्शन था, अब वो जो फल था वो उसके जो न्यूट्रिशन थे और उसके जो बैक्टीरिया इन्फेक्शन जो थे वो बच्चे को भी लग गए, जिसके वजह से हो सकता है उसका जो इनर ईयर है, यानी कि जो ये कोचिला वाला जो इनर ईयर वाला पार्ट होता है वो हो सकता है ढंग से डेवलप ना हुआ हो, हो सकता है इन्फेक्शन की वजह से डेवलप स्टार्टिंग ही उसकी ना हुई हो, डेवलप ना हुआ हो, जिसके वजह से वो सेंसरी न्यूट्रल डेफनेस भी हो सकता है, यानी उसको कुछ भी सुनाई नहीं देगा, मतलब ब्रेन तक आवाज़ ही नहीं पहुँच पाएगी, ठीक है। तो ये पहला मतलब ये भी हो सकता है कि मतलब इन्फेक्शंस की वजह से हो सकता है कि कोई माँ है जो प्रेग्नेंट है और उस टाइम पे उसके बच्चे को इन्फेक्शन हो जाता है, तो उसके वजह से भी वो सेंसरी न्यूट्रल डेफनेस हो सकता है, मतलब उसको सुनाई नहीं देगा, उसका इनर ईयर डैमेज हो सकता है। उसके बाद होता है birth injuries like damage due to use of forceps. यानी क्या कि देखो कभी-कभी क्या होता है कि जो डॉक्टर्स होते हैं, अगर मान लो आपकी मान लो औरत है एक मान लो, और उसका अगर बच्चा पैदा होने वाला है, आज ही आज ही डिलीवरी, आज ही पैदा होने वाला है, लेकिन ऑपरेशन करके, मतलब डायरेक्टली डिलीवरी नहीं होगी, ऑपरेशन करना पड़ेगा तब जाकर बच्चा निकलेगा, ठीक है, पेट फाड़ कर बच्चा निकलने वाला है। अब ऐसे टाइम पे क्या होता है, डॉक्टर एक कैंची का इस्तेमाल करता है पेट को फाड़ने के लिए। अब कभी-कभी क्या होता है कि वो जो काटने के लिए इस्तेमाल करता है कैंची, तो उसके वजह से क्या होता है कि वो जो कैंची है उसके वजह से कभी-कभी काटते समय में बच्चे को भी चोट लग सकती है, क्योंकि देखो हमको दिखाई तो दे नहीं रहा है कि बच्चा किधर है, तो हम काटते काटते टाइम पे कभी-कभी गलती से लग जाता है बच्चे को चोट कैंची के वजह से, वो जो पेट फाड़ने के लिए इस्तेमाल करते हैं, उसके वजह से भी हो सकता है उस ब्रेन इंजरी हो सकती है। मतलब बच्चे के दिमाग में मान लो कोई चोट लग गई, कुछ कहीं पे कट लग गया, तो उसके वजह से हो सकता है वो एक तरीके से हो सकता है कि वो बहरा हो जाए, उसको सुनाई ना दे। तो ये भी मतलब रिस्क एक टाइप का रहता है। ये नहीं कि इसके वजह से हो ही जाएगा, आप बहरे ही हो जाओगे, बट चांसेस रहते हैं कि इसकी वजह से आप बहरे हो सकते हो, ठीक है, मतलब उस कट लगने की वजह से भी ऑपरेशन करते टाइम पे, ठीक है, पैदा होते टाइम पे। उसके बाद होता है एंटीबायोटिक्स। मतलब क्या कि अगर मान लो आपकी मम्मी को अगर आप पैदा होते टाइम पर अगर किसी तरह बीमारी हो गई, मान लो बुखार हो गया या फिर कुछ हो गया, और ऐसे टाइम पर अगर आपकी मम्मी बहुत सारी दवाइयाँ खा रही है, अब बहुत सारी दवाइयाँ खाने की वजह से क्या होता है कि उन दवाइयों के काफ़ी सारे साइड इफ़ेक्ट जो होते हैं वो बच्चे को होने लग जाते हैं, जिसकी वजह से हो सकता है उसका कान जो है वो ढंग से डेवलप ना हो और उसकी वजह से हो सकता है वो बहरा पैदा हो जाए। तो ये सारे कुछ बेसिकली कंटेजियल डेफनेस के बेसिकली रीजंस थे जिसकी वजह से हो सकता है कि आप पैदाइशी बहरे हो सकते हो, ठीक है। तो ये सारे कुछ रीजंस थे कंटेजियल डेफनेस के। उसके बाद देखो दूसरा जो टाइप होता है वो होता है एक्वायर्ड डेफनेस। अब देखो इसका मतलब क्या होता है, तो देखो एक्वायर्ड डेफनेस का मतलब होता है कि मतलब हमने बाद में इस डेफनेस को एक्वायर कर लिया, मतलब हम रास्ते से जा रहे थे, मतलब हम पैदाइशी बहरे नहीं थे, हम पैदा हुए थे तो हम ठीक ठाक सुन लेते थे, लेकिन बाद में हमको ये डेफनेस मिल गई कि हम कहीं से जा रहे थे और हम हमारा मतलब एक्सीडेंट हो गया, दिमाग में चोट लग गया, या फिर कान में बहुत कस के चोट लग गया, या फिर किसी ने बहुत मान लो कान के पर्दे फट गए। अब बेसिकली देखोगे तो एक नॉर्मल आप कह सकते हो किस तरह से हो सकता है। तो अगर आप एक्सपीरियंस भी करना चाहते हो तो वैसे तो एक्सपीरियंस मत करना, बट मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर मान लो अगर आप चाहते हो कि आप बहरे हो जाओ तो इसके लिए एक सिंपल सा तरीका रहता है कि आपको क्या करना है, आपके कान में ईयरफोन लगा लेना है, वो भी फुल एकदम स्पीड साउंड में, ठीक है, बहुत ज़्यादा कस के साउंड में आपको ईयरफोन लगा देना है। अब इसकी वजह से क्या होगा, देखो इसकी वजह से मतलब एक्सपीरियंस कर पाओगे कि मतलब एक बहरा आदमी किस है, बट ट्राई मत करना कभी भी। तो देखो होगा क्या कि अगर मान लो आपने बहुत ज़्यादा साउंड में कान में ईयरफोन लगा लिया है, अब यही काम जो है आपने दो से तीन घंटे तक कान में ईयर लगा ईयरफोन लगा के एकदम कस कस के बीट वाले गाने सुन रहे हो जिसमें ढा ढा करके आवाज़ आ रहा है, तो ऐसे टाइम पर क्या होगा कि जब आप कान को कान से निकालोगे तो हो सकता है कभी-कभी क्या होता है खून निकलने लग जाता है कान से, इतनी ज़्यादा आवाज़ आती है जिसकी वजह से, और इसके वजह से हो सकता है कि आपका मिडल ईयर जो है कान के पर्दे फट जाए और उसके वजह से आपको सुनाई देना बंद हो जाए, ठीक है। तो मतलब बेसिकली एक्वायर्ड डेफनेस इसको बोलते हैं, मतलब आपको कुछ बहुत ज़्यादा गाना सुनने का शौक है, बहुत कस के गाना सुनते हो, या फिर एक्सीडेंट के वजह से भी आप बहरे हो सकते हो, ठीक है। तो ये सारे कुछ कारण होते हैं, बट यहाँ पर दिए गए हैं ज़्यादा अच्छे कारण जो आपको समझ आ जाएंगे। तो देखो सबसे पहला कारण दिया है कि मतलब क्या कि देखो काफ़ी सारे मेडिसिन्स रहते हैं, मतलब जॉन्डिस, टाइफाइड और मतलब मलेरिया, ये सारी जो बीमारियां रहती है जो मच्छर काटने की वजह से होती है, या फिर रूबेला जो था, मिसलेस जो बीमारियां रहती है जो रूबेला जैसे था, तो वो सारी जो बीमारियां रहती है उनके साइड इफ़ेक्ट के वजह से भी मान लो हम उसके दवाई पानी उसके लिए करवा रहे हैं, उसकी दवाइयाँ खा रहे हैं, तो उसके वजह से भी हमें क्या होता है कि हमारी जो कान होती है वो कभी-कभी डैमेज हो जाती है, ठीक है। उन दवाइयों के साइड इफ़ेक्ट के वजह से हमारी जो कान होती है वो मतलब बेसिकली उसके अंदर थोड़े बहुत इफ़ेक्ट आने लग जाते हैं, जिसकी वजह से हो सकता है कि हम बहरे होने शुरू हो जाए। मतलब हमको ऐसा नहीं कि पूरी तरह से क्लियर ही बहरे हो जाए कि पूरा सुनाई ना देना बंद हो जाए, बट बहुत कम सुनाई देगा, मतलब बहुत धीरे धीरे। जैसे बुढ़ी लोग रहते हैं ना, बोलते हैं ना बेटा सुनाई नहीं दिया तो तेज़ से बोल, मुझे दूर का सुनाई नहीं देता, मतलब कस के बोलेगा तब जाकर धीरे से सुनाई देता है उनको। तो ऐसी बीमारियों के साइड इफेक्ट की वजह से ही होता है दवाइयों के, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें भी हो सकती है। उसके बाद एक्सीडेंट की वजह से हो सकता है, नॉइज़ पॉल्यूशन की वजह से हो सकता है, बहुत ज़्यादा मान लो नॉइस आ रही है, बहुत कस कस की आवाज़ आ रही है, मान लो डीजे बजा रहे हो और वहीं पे कान लगा लिए हो और सुन रहे हो एक दो घंटे तक, तो ऐसे टाइम पर नॉइज़ पॉल्यूशन की वजह से भी, एक्सटर्नल फैक्टर्स की वजह से भी आप हो सकते हो बहरे हो जाओ, ठीक है। तो ये सारे कुछ रीजंस है जिसकी वजह से एक आदमी बहरा हो सकता है, ठीक है। अब देखो इसके ट्रीटमेंट क्या है, तो देखो स्पेशल ट्रीटमेंट रहते हैं बेसिकली। इसके लिए क्या करना रहता है कि देखो मेडिकल ट्रीटमेंट इज़ पॉसिबल, मतलब आप मेडिकल ट्रीटमेंट कर सकते हो। जैसे कि अगर मान लो अगर आपको एक्वायर्ड डेफनेस है, यानी कि आप पैदा होने के बाद आपको डेफनेस हो गई, यानी आप बहुत ज़्यादा मान लो गाना सुनते हो जिसकी वजह से डेफनेस हो गई, या फिर एक्सीडेंट हो गया जिसकी वजह से आप सुन नहीं पाते हो, तो ऐसे टाइम पर क्या होता है कि ये जो डेफनेस होती है ये नॉर्मली आपके आउटर और मिडल ईयर में होती है, यानी कान के पर्दे फट जाते हैं या फिर बाहर का कान में डैमेज हो जाता है जिसका आपको सुनाई नहीं देता, तो इनको आराम से ठीक किया जा सकता है, ठीक है। क्योंकि देखो ईयर बेसिकली जो ईयर के कान में लगाने वाले मशीन आते हैं जिसको हम बेसिकली हियरिंग एड्स बोलते हैं, तो ये जो बेसिकली मशीन रहती है ये हमारे बाहर आउटर ईयर और अगर मान लो कान के पर्दे फट गए जिसकी वजह से एम्पलीफाई नहीं हो पा रहा है साउंड, तो इसको ठीक कर सकता है, ठीक है। आ जा देखो इसका ट्रीटमेंट क्या है, मतलब अगर मान लो अगर आप बहरे हो जाते हो तो आप किस तरह से आप अपने बहरेपन को ठीक कर सकते हो, किस तरह आप सुन सकते हो एक नॉर्मल आदमी की तरह। तो देखो इसका ट्रीटमेंट बेसिकली क्या है, तो देखो बेसिकली ट्रीटमेंट जो है आप किस तरह के डेफनेस एक्वायर करते हो उसके ऊपर है। अगर मान लो अगर आप पैदाइशी बहरे हो, यानी कि अगर आपके जेनेटिक डिसऑर्डर है जिसकी वजह से आप बहरे हो, अगर आपको कॉन्टेजियल डेफनेस है, तो ऐसे टाइम पर क्या होगा कि आप जो है वो बेसिकली किसी भी तरीके की मतलब हियरिंग एड्स ले लो या फिर कोई भी मेडिसिन ले लो, दवाई या ऑपरेशन करवा लो, तो आप उतने ढंग से मतलब सुन नहीं पाओगे, क्योंकि चांसेस बहुत कम रहेंगे, क्योंकि जेनेटिक डिसऑर्डर्स जो रहते हैं वो ठीक किए नहीं जा सकते हैं, क्योंकि आपके डीएनए में प्रॉब्लम रहती है और आपके डीएनए को चेंज करना नामुमकिन टाइप में अभी के लिए, ठीक है। तो जिसकी वजह से क्या है कि अगर आपको मतलब बेसिकली ये कंटेजियल डेफनेस है जिसको हम सेंसरी न्यूट्रल डेफनेस भी बोल सकते हो, मतलब क्या कि अगर आपके इनर ईयर जो है वो डैमेज हो जाता है तो उसके वजह से आपके ब्रेन तक आवाज़ पहुँचेगी नहीं, जिसकी वजह से आप सुन नहीं सकते हो, ठीक है। तो जब तक आपका इनर ईयर ठीक है तो यानी आप सुन सकते हो, चांसेस रहेंगे, लेकिन अगर इनर, इनर ईयर जो है वो डैमेज हो जाता है, यानी अगर आप सेंसरी न्यूट्रल डेफनेस हो जाते हो तो आप कुछ भी नहीं सुन सकते, क्योंकि आपका बेसिकली जो मेन ऑर्गन है इनर ईयर वो ही न्यूट्रल हो जाएगा, वो सुन नहीं पाएगा, जिसकी वजह से आपका ब्रेन भी कुछ नहीं सुन पाएगा, तो उसका कोई इलाज नहीं है। लेकिन अगर आप एक्वायर्ड डेफनेस को बिलोंग करते हो, यानी क्या कि आप रास्ते से जा रहे थे और आपका एक्सीडेंट हो गया जिसकी वजह से आपका जो आउटर या फिर मिडल ईयर में कोई डैमेज हो गया, यानी कि अगर मान लो आप बहुत कस कस के कान में लगाकर ईयरफोन या फिर बहुत ज़्यादा कस कस के गाने सुनते हो, नॉइज़ पॉल्यूशन की वजह से आपके कान के मान लो पर्दे फट जाते हैं, तो ऐसे टाइम पर क्या होता है कि देखो मिडल ईयर जो रहता है अगर उसके कान के पर्दे फट जाते हैं, मिडल ईयर डैमेज हो जाता है, तो सिर्फ मिडल ईयर का काम इतना रहता है कि बाहर से जो भी आवाज़ आ रही है उसको एम्पलीफाई कर दो, थोड़े से उसको बढ़ा दो साउंड को, ठीक है। अगर मान लो वो साउंड मिडल ईयर जो होता है वो ख़राब भी हो जाता है तो हमारा जो इनर ईयर रहता है उसको थोड़ा बहुत एम्पलीफाई करके ब्रेन तक पहुंचा भी सकता है, ठीक है। तो ऐसे टाइम पर मान लो हम बाहर अगर मशीन लगा देते हैं कान के बाहर, जो ऑटोमेटिकली जो भी साउंड आ रहा है उसको थोड़ा बहुत एम्पलीफाई कर दे, उसके बाद इनर ईयर के पास पहुँचाए तो हमको सुनाई दे देगा ढंग से, ठीक है। तो ऐसे टाइम पर अगर आपको एक्वायर्ड डेफनेस है, यानी आपका आउटर या फिर मिडल ईयर में कोई डैमेज है, तो ऐसे टाइम पर क्या होगा कि आपको ठीक किया जा सकता है दवाई पानी करके, और ऐसे मशीन लगा लगा के, मतलब कान की मशीन आती है हियरिंग एड्स जिसे कहा जाता है, तो वो लगाकर आप सुन सकते हो ढंग से, ठीक है। अब बेसिकली ये सारी मतलब हियरिंग एड्स मशीन ये सारी चीज़ें लगाकर आप सुन सकते हो। बट अगर आपको जेनेटिक डिसऑर्डर यानी आप अगर जन्म से ही बहरे हो, अगर आपको सेंसरी न्यूट्रल डेफनेस है कि अगर आपका इनर ईयर अगर डैमेज हो जाता है तो आप कोई भी मतलब कुछ भी इलाज करा दो आप ठीक नहीं हो सकते हो। बट अगर आपका इनर ईयर ठीक है तब आप सुनने के चांसेस रहेंगे, आप अपना मशीन लगवा सकते हो या फिर इलाज पानी करवा कर ठीक हो सकते हो, ठीक है। तो दो सिनेरियो रहते हैं, अगर आपको सेंसरी न्यूट्रल डेफनेस नहीं है, इनर ईयर ठीक है तो आप ठीक हो सकते हो, आप सुन सकते हो फिर नॉर्मल हियरिंग, ठीक है, नॉर्मल आदमी की तरह सुन पाओगे आप, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें थी, मैं भी आपका ट्रीटमेंट समझ आ गया होगा। तो अगर कोई भी आदमी जो है वो चाहता है कि वो भी सुन सके नॉर्मली, तो उसको ये सारी चीज़ों के बारे में जानकारी होनी चाहिए कि हियरिंग एड्स क्या होता है, कि अगर आपको सेंसरी न्यूट्रल डेफनेस नहीं है तो आप अच्छी तरह से सुन पाओगे अगर आप थोड़ा बहुत अपना इलाज थोड़ा बहुत खर्चा करते हो तो, ठीक है। और मैं भी आपको सारी चीज़ें समझ आ गई होगी कि इसका ट्रीटमेंट क्या है, किस तरह से एक आदमी बहरा आदमी जो है वो सुन सकता है। सो मैं भी आपको Auditorily handicapped का मतलब समझ आ गया होगा और इसके कॉजेज भी समझ आ गए होंगे कि किस तरह से एक आदमी जो होता है वो बहरा हो जाता है। अब मैं भी आपको सारी चीज़ें समझ आ गई होगी। अब देखो इसका जो नेक्स्ट लेक्चर है वो जल्दी चैनल पे आने वाला है। सो मैं भी आपको सारी चीज़ें समझ आ गई होगी Auditorily handicapped का मतलब क्या होता है और इसके पीछे के रीजंस क्या रहते हैं, आगे आदमी क्यों नहीं सुन पाता है, ठीक है। अब अगर आपको फिर भी अगर किसी भी तरह डाउट रहता है या फिर कोई चीज़ आपको नहीं समझी है तो आप लोग कमेंट सेक्शन के अंदर जो भी आपका डाउट रहेगा पूछ सकते हो। एंड देखो इसका जो नेक्स्ट लेक्चर है वो जल्दी चैनल पे आने वाला है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को शेयर कर दो अपने दोस्तों के साथ में भी, ताकि जैसे ही नेक्स्ट लेक्चर अपलोड हो जाएगी उसकी भी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा और उन वीडियोस को भी आप देख सकोगे। एंड अगर वीडियो को लेट देख रहे हो तब क्या टेंशन, यहाँ पर देखो प्लेलिस्ट आ गई होगी foundation course की, जाकर आप चेकआउट कर सकते हो नेक्स्ट वीडियो को। एंड हमारे चैनल पर बिजनेस कम्युनिकेशन और बिजनेस इकोनॉमिक्स की भी प्लेलिस्ट अवेलेबल है, तो आप चाहो तो वो भी चेकआउट कर सकते हो। So thanks for watching my video, हमने नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे।